नमस्कार साथियों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में बात करने वाला हूं मैं भारतीय जनता पार्टी की शक्तियों के बारे में। आप मुझसे कई साथी पूछ रहे थे कि आप भाजपा की, कांग्रेस की, बीएसपी की, जो देश की बड़ी बड़ी पार्टियां हैं, इनकी शक्तियों के बारे में बताइए ताकि हमें पता चल पाए। जो लोग उस उन पार्टियों में जाना चाहते हैं उन्हें आसानी होगी, कंपेयर करना आसान होगा, और जो लोग इन्हें हराना चाहते हैं उन्हें भी पता चलेगा कि एक्चुअल में लड़ाई किससे करने जा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि ये अच्छा टॉपिक है और इस पर वीडियो बनानी चाहिए, इसलिए मैंने वीडियो तैयार की। और जो लोग भारतीय जनता पार्टी के सिंपैथाइजर हैं, सपोर्टर हैं, या भारतीय जनता पार्टी में काम करना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, नए लोग हैं, उसको एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर देख रहे हैं, तो उन्हें पता चलना चाहिए कि जिस पार्टी में वो जा रहे हैं उसकी स्ट्रेंथ क्या है। और यहाँ मैं स्ट्रेंथ पर ही बात करने वाला हूँ, वीकनेसेस पर ज़्यादा बात नहीं करूँगा, स्ट्रेंथ पर बात करेंगे क्योंकि ये वीडियो शक्तियों के बारे में, कभी कमियों पर भी बात करेंगे। और अगर मान लीजिए आप भारतीय जनता पार्टी के सिंपैथाइजर नहीं है, सपोर्टर नहीं है, ये विरोधी हैं, कांग्रेसी हैं या किसी और दल के हैं, या आप भारतीय जनता पार्टी की आइडियोलॉजी को, विचारधारा को, काम करने के ढंग को पसंद नहीं करते हैं, तो तो आपको जरूर भारतीय जनता पार्टी की स्ट्रेंथ के बारे में पता होना चाहिए। क्योंकि आचार्य चाणक्य कहते हैं किसी भी व्यक्ति को सबसे ज्यादा जानकारी किसकी होनी चाहिए, अपने विरोधी के बारे में पता होना चाहिए, अपनी विरोधी की शक्तियों का अंदाजा लगाना चाहिए, और जितना ज्यादा सटीक अंदाजा होगा उतना आपको उसे हराना आसान होगा, लड़ना आसान होगा। तो मैं समझता हूं ये वीडियो सबके काम आने वाली है। जो भारतीय जनता पार्टी में जाना चाहते हैं उनके भी, जो नहीं जाना चाहते हैं उनके भी, जो किसी पार्टी के सपोर्टर हैं उनके भी, जो सपोर्टर नहीं है उनके भी, जो भी किसी पार्टी में नहीं है उनके लिए भी, जो ऑलरेडी पार्टी में उन्हें भी पता चल जाएगा किस पार्टी की क्या स्ट्रेंथ है। तो आज हम सिर्फ भारतीय जनता पार्टी पर बात करने वाले हैं। चार पांच स्ट्रेंथ पे मैं बात करूंगा। सबसे पहली स्ट्रेंथ है भारतीय जनता पार्टी का संगठन और संगठन के नियम, उनके काम करने का ढंग। ये सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है भारतीय जनता पार्टी की। जैसा कि हम सब जानते हैं, इस समय पर भारतीय जनता पार्टी क्लेम करती है कि वो दुनिया की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है। खैर, इस क्लेम को चैलेंज भी किया जा सकता है क्योंकि इसका बहुत सारे इस पर क्वेश्चंस हैं और हो भी सकते हैं, बट अगर ये चैलेंज को थोड़ी देर के लिए साइड कर भी दिया जाए या इस क्लेम को भी साइड कर दिया जाए, तो इसमें आप में तो कोई दो राय नहीं है कि भारत की, देश की सबसे बड़ी पार्टी इस समय भारतीय जनता पार्टी है। और अगर सीटों के मामले में बात करें तो लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी उनकी सीटें सभी दलों से, इंडिविजुअल अगर किसी दल से कंपेयर करें तो उससे ज़्यादा हैं। राज्यों में सरकारों की बात करें तो अभी पिछले चार पाँच साल में कुछ राज्य ज़रूर छूटे हैं जहां नुकसान हुआ है, लेकिन फिर भी अभी तीन चार बड़े राज्य, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक जैसा बड़ा राज्य, गुजरात जैसा बड़ा राज्य अभी भारतीय जनता पार्टी के पास है, वो उनको लीड कर रहे हैं। और छोटे तो बहुत सारे राज्य हैं जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, या गठबंधन के साथ अगर बात करें तो बिहार में भी सरकार है, और कई भी जगह पर आप देख रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी सपोर्ट कर रही है। तो इसका मतलब ये है कि उनकी स्ट्रेंथ तो है, लेकिन स्ट्रेंथ क्या है? स्ट्रेंथ है उनका संगठन और संगठन के नियम। क्या संगठन और क्या नियम? भारतीय जनता पार्टी एक नॉर्मल पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। मैंने जितना करीब से देखा उनके नेताओं के साथ काम करके, और लगभग सभी पार्टी के शीर्ष इस तरह के नेताओं के साथ मैंने काम किया है, तो अगर मैं कंपेयर करूं तो मुझे लगता है सबसे ज़्यादा प्रोफेशनल अगर कोई पॉलीटिकल पार्टी है तो वो भारतीय जनता पार्टी है। और ये कोई पॉलीटिकल पार्टी नहीं है, इसको पॉलीटिकल पार्टी ना समझा जाए, ना माना जाए। नाम है भारतीय जनता पार्टी, एक राजनीतिक दल है, लेकिन ये कॉर्पोरेट हाउस की तरह काम करती है। पूरा प्रोफेशनलिज्म, जिसमें जैसे कॉर्पोरेट हाउस में सीईओज होते हैं, ईओज होते हैं, हर एक डिपार्टमेंट के हेड होते हैं, डायरेक्टर्स होते हैं, जोनल हेड होते हैं, मैनेजर्स होते हैं, सीनियर मैनेजर्स होते हैं, अलग-अलग पदाधिकारी होते हैं। बहुत गहराई तक बनाया हुआ संगठन है और प्रोफेशनल संगठन है। यहाँ मालूम है कि ऊपर से जो सिस्टम चला आ रहा है उसी को फॉलो करना पड़ेगा, आइदर फॉल इन लाइन और फॉल आउट। यहाँ पर इफ एंड बट नहीं है। और ये ये राजनीतिक रूप से देखा जाए तो संगठन के लिए बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। लेकिन अगर देखा जाए कि लोग बोल सकते हैं कि इस तरह के संगठन नहीं होने चाहिए, इस तरह से काम नहीं करना चाहिए, तो वो हर एक की अपनी अपनी सोच है। बट मैं समझता हूँ कि प्रोफेशनलिज्म के मामले में भारतीय जनता पार्टी का कोई मुकाबला नहीं है। और ये भी शायद उनके चुनाव जीतने के, लगातार चुनाव जीतते रहने के या अच्छी लीड लेने का एक बड़ा कारण ये है कि उनका संगठन और संगठन के नियम बहुत स्ट्रांग है और उन नियमों को लोग फॉलो भी करते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी पहली स्ट्रेंथ है उनका संगठन और संगठन के नियम, कॉर्पोरेट की तरह काम करना, प्रोफेशनलिज्म की तरह काम करना। दूसरी स्ट्रेंथ क्या है? भारतीय जनता पार्टी के पास बहुत अच्छे फाइनेंसर्स हैं या फंड के लिए उनको कभी कमी नहीं पड़ती है। जितने संसाधन, जितने रिसोर्सेज चाहिए किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को सर्वाइव करने के लिए, रेगुलर रनिंग के लिए, उससे ज़्यादा रिसोर्सेज मौजूद होते हैं भारतीय जनता पार्टी के पास। होते हैं नहीं अभी वर्तमान में, पहले नहीं होते थे। पहले तो बड़ी दिक्कत आती थी भारतीय जनता पार्टी को जब स्ट्रगल का समय था, बट आज की स्थिति में भारतीय जनता पार्टी शायद मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा फंड अगर किसी कोई स्वेच्छा से दे रहा है या फंड देने वाले लोग हैं तो भारतीय जनता पार्टी के पास ही। अभी आपने पिछले चुनाव में लोकसभा में देखा भी होगा, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रल बॉन्ड से पैसा अगर किसी पार्टी को मिला तो भारतीय जनता पार्टी थी। अभी आपने देखा होगा भारतीय जनता पार्टी ने अपने बहुत सारे कार्यालय खोले हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, 400 या 600 के आसपास कार्यालय हैं, और उनकी रनिंग कॉस्ट अगर आप कंपेयर करेंगे, क्योंकि बहुत बड़े बड़े स्पेस है, वहाँ पर एलईडी स्क्रीन लगे हैं, सब जगह पर मीडिया हाउस है, मीडिया रूम है और बहुत बढ़िया सिस्टम बना है, तो उसकी रनिंग कॉस्ट भी लगभग लाख दो लाख रुपए महीना होगी। तो वो तो आम इंसान तो मैनेज ही नहीं कर सकता इतने सारे ऑफिसेज, लेकिन भारतीय जनता पार्टी आराम से मैनेज कर रही है क्योंकि उनके पास लोग हैं, उनके पास ऐसे लोग हैं जो उन्हें पैसा दे रहे हैं। और सदस्यता के नाम पर तो भारतीय जनता पार्टी पाँच रुपये लेती है, इससे ज़्यादा तो सदस्यता शुल्क नहीं है, और कभी-कभी डोनेशन ड्राइव भी करती है। लेकिन फिर भी बहुत लोग हैं जो स्वेच्छा से या अलग-अलग कारणों से भारतीय जनता पार्टी को फंड दे रहे हैं, और फंड के मामले में भी भारतीय जनता पार्टी सबसे मजबूत पार्टी है इस समय पर। और अभी जो एडीआर की रिपोर्ट थी, एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म, उसमें भी ये बताया गया कि भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज़्यादा पैसा मिला था डोनेशन के रूप में। अब लोग अपनी इच्छा से दे रहे हैं एक पार्टी को और उस पार्टी को फंड मिल रहा है, तो ये भारतीय जनता पार्टी की दूसरी स्ट्रेंथ है, अच्छा फंड, रिसोर्सेज और रिकरिंग, लगातार आना। क्योंकि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए अगर लगातार फंड नहीं होगा, लगातार सोर्स ऑफ इनकम नहीं होगा, तो फिर वो पार्टी या संगठन सर्वाइव नहीं कर सकता। भारतीय जनता पार्टी अगर सर्वाइव कर रही है तो बड़ा रीज़न है कि उनके पास कोई ऐसा सिस्टम है, चैनल है, तैयार किया हुआ है।
मैं भी थोड़ा बहुत जानता हूँ, बट उस पर हम कभी और चर्चा करेंगे क्योंकि वो इंटरनल पार्टी की बातें हैं। पार्टी के नेताओं ने विश्वास के साथ हमें बताई होती है कि कैसे फंड लिया जा रहा है या क्या क्या सोर्सेज हैं, उस पर हम बात नहीं करेंगे। तीसरी स्ट्रेंथ भारतीय जनता पार्टी की है। भारतीय जनता पार्टी के पास, पास अपना तो कैडर है ही, कैडर बेस्ड पार्टी है, साथ में एक और पूरा कैडर खड़ा हुआ है संघ परिवार का। अब संघ परिवार का समर्थक होना या समर्थन होना किसी के लिए भी, जिनके पास लाखों की तादाद में फुल टाइमर हैं, जो स्वयंसेवक बोलते हैं उनको, वो स्वयंसेवक अपने घर से बाहर ही रहते हैं, दूसरे घर जाते हैं, वहीं खाते हैं, वहीं रहते हैं, और उनका काम फुल टाइम, वैसे तो संघ राजनीति से दूरी बना के रखता है, लेकिन उनका फुल टाइम काम होता है चुनाव के समय में खासकर से भारतीय जनता पार्टी के लिए काम करना। और वो जो वोटर थोड़ा बहुत नाराज़ है, थोड़ा बहुत इधर उधर जा रहा है या जा सकता है, उसको वापस ट्रैक पर लेकर के आना। और आइडियोलॉजी के हिसाब से हम सब जानते हैं संघ परिवार राष्ट्रवाद की ज़्यादा बात करता है, भारत के कल्चर की, भारत के हेरिटेज की ज़्यादा बात करता है, हिंदुत्व की बात करता है, हिंदू राष्ट्र का उनका एक सपना है, अखंड भारत का एक सपना है। उस सारी बातों को उन्हें ये दिखाने की कोशिश की जाती है कि भारतीय जनता पार्टी उस सपने को पूरा कर रही है। भले ही भारतीय जनता पार्टी कर रही है नहीं कर रही है, इस पर डिबेट हो सकता है, संघ परिवार भी कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इस पर भी डिबेट हो सकता है, लेकिन संघ के कार्यकर्ता डेडिकेटेड है, उन्हें जो काम दिया जाता है पूरी जिम्मेदारी ईमानदारी से निभाते हैं और उनका कोई निजी स्वार्थ या निजी हित नहीं होता, वो एक मिशन में लगे हुए लोग हैं। और किसी को भी अगर मिशनरी के लोग मिल जाए, मिशन में लगे हुए लोग मिल जाएं जो धन मन तन से डेडिकेटेड लगे होंगे, तो डेफिनेटली उस संगठन को बनाए रखना या उस संगठन को आगे बढ़ना और उसको ख़त्म कर पाना बहुत लगभग असंभव होगा। वो संगठन आगे ही बढ़ेगा, वो संगठन ग्रो ही करेगा। और यही यही एक कारण है कि भारतीय जनता पार्टी पेनिट्रेट करती जा रही है, ग्रो करती जा रही है, अंदर ही अंदर ये संघ के कार्यकर्ता काम कर रहे हैं। और संघ का पूरा नियंत्रण भी है भारतीय जनता पार्टी पर। ऐसा नहीं है आप में से किसी को लग सकता है, हो सकता है आपको लगे कि संघ अलग है, भारतीय जनता पार्टी अलग है। भारतीय जनता पार्टी पर पूरा नियंत्रण है संघ का। उसमें पदाधिकारी इस तरह से बनाए जाते हैं जो आपको पता होगा कि वो पूरा कंट्रोल रखते हैं, जो संगठन महामंत्री जिनको कहा जाता है वो संघ से आते हैं और वो ध्यान रखते हैं, वो संगठन पर निगाह रखने का काम करते हैं। और अगर क्योंकि संघ समाज सेवा का काम करता है, सामाजिक संगठन है, तो उन्होंने रूल बना रखा है कि अगर संघ से आना है तो संघ छोड़ दो। छोड़ना मतलब संघ की कोई सदस्यता तो है नहीं, संघ से आकर के आप राजनीति का काम करो, फिर संघ का काम मत करिएगा। लेकिन संघ का काम तो लगातार चलता रहता है और संघ अकेला नहीं है, संघ की पैरेलल बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, अलग अलग स्तर पर ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो काम करती हैं, वो सब भारतीय जनता पार्टी के लिए काम करते हैं चुनाव में। ये भी भारतीय जनता पार्टी की स्ट्रेंथ है कि एक पैरेलली एक इतना मजबूत डेडिकेटेड संगठन उनके साथ खड़ा है अपने कार्यकर्ताओं के अलावा। इसके बाद एक और चीज़, भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा। भारतीय जनता पार्टी कुछ मुद्दों को लेकर के बिल्कुल क्लियर है, उसमें उनको वोट मिले, समर्थन मिले ना मिले, उन्हें मालूम है कि हमें इन मुद्दों पर काम करना है। और कई लोग मुझे कह रहे थे अभी भी जैसा पेट्रोल के रेट बढ़ रहे हैं, कोरोना में भी थोड़ा मिसमैनेजमेंट हुआ है, सरकार से गलतियां हुई हैं, अभी अगर हम बात करें तो रसोई गैस के भी दाम बढ़ गए हैं, बेरोज़गारी बढ़ रही है, तो लोग कह रहे थे सर ये मेन मुद्दे हैं और ये लोग तो नाराज़ हो जाएंगे, सरकार को उखाड़ फेंकेंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। तो मैंने उन्हें बताया कि भाई भारतीय जनता पार्टी का वोट नहीं टूटने वाला है।
अब आप उसे भक्त कहो, अंधभक्त कहो, गाली दो, जो मर्जी कहो, लेकिन सच्चाई है वो उससे नहीं टूटने वाला, क्योंकि जब वो बूथ पर जाएगा उसे भारतीय जनता पार्टी या कमल के फूल के अलावा कोई और विकल्प नजर नहीं आता। क्यों? क्योंकि वो उस विचारधारा को सपोर्ट कर रहा है और वो विचारधारा रिजिड है कुछ मामलों में, आपको पसंद हो या ना हो। उन्होंने कश्मीर से अगर बोला था कि कश्मीर को तीन सौ सत्तर हटाएंगे तो उसका प्रोसेस उन्होंने शुरू किया, भले किसी को पसंद आया कि नहीं आया। वैसे अभी इस पर भी डिबेट है कि वो पूरी तरह हटी है, कब हटेगी, क्या होगा, लेकिन उसका लाभ क्या हुआ इस पर भी डिबेट है। या जैसे उन्होंने बात की कि हम आ, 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 पूरे देश में एनआरसी कराएंगे, तो उसके लिए वो प्रोसेस शुरू किया उन्होंने, रिजिड रहे उस पर। और भारतीय जनता पार्टी की क्योंकि विचारधारा रिजिड है और इस पर कोई व्यक्ति अगर उनकी पार्टी का भी, उनके संगठन का भी अगर उनका विरोध करता है तो उसे मालूम है कि इस विरोध करने के बाद वो अलग थलग पड़ जाता है, पार्टी में कभी टूट नहीं होती है। आपने एग्जाम्पल देखा होगा, बहुत सारे बड़े नेता, अगर कर्नाटक की बात करें तो जो भी वर्तमान मुख्यमंत्री हैं येदियुरप्पा जी, वो नाराज़ हो गए भारतीय जनता पार्टी से और छोड़कर चले गए, अपनी पार्टी बनाई, चुनाव लड़ा। भारतीय जनता पार्टी ने मनाया नहीं उनको, कोशिश तो की पहले शुरू में, लेकिन जब लगा कि नहीं मानना तो कोई बात नहीं, लड़ने दो। क्या हुआ, हार गए और भारतीय जनता पार्टी भी हार गई, कांग्रेस जीती वहां पर। भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सरकार को जाना स्वीकार कर लिया कि सरकार चली जाए, लेकिन सामने वाले को, नेता को, उसकी अकड़ को या उसकी डोमिनेंसी को स्वीकार नहीं किया कि पार्टी से ऊपर नहीं है, यहाँ पार्टी या संगठन ऊपर है, नेता ऊपर नहीं है। और फिर येदियुरप्पा जी को अपनी गलती का एहसास हुआ, वापस पार्टी में आए। ऐसे ही बहुत सारे नेता हैं। उमा भारती जी के बारे में आपने सुना ही था कि किस तरह से उन्होंने बगावत करने की कोशिश की। या वर्तमान में बात करिए, पुराने नेताओं की बात करिए, यशवंत सिन्हा जी हैं, जसवंत सिंह साहब हैं, शत्रुघ्न सिन्हा जी हैं, ये ये भारतीय जनता पार्टी का नुकसान तो नहीं कर पाए, इतने बड़े नेता थे। आडवाणी जी, उनको भी हाशिए पे डाला गया और उनके साथ कई जगह जहां लगता था कि उनको और सम्मान दिया जा सकता, नहीं दिया, लेकिन क्या कर लिया, क्या बिगाड़ लिया कोई भी नेता। और अगर किसी को लगता हो कि आज नरेंद्र मोदी जी नेता है तो नरेंद्र मोदी जी अगर भाजपा से अलग हो जाएंगे, उनका अस्तित्व भी समाप्त हो जाएगा। योगी जी अगर वो सोचते हो कि वो भारतीय जनता पार्टी से अलग होकर के अपना अस्तित्व बना लेंगे, नहीं, यहाँ पर कुछ अलग तरीके से काम होता है। इसको अंदर से समझना पड़ेगा कि भारतीय जनता पार्टी से जो व्यक्ति जुड़ा हुआ है, भले वो किसी को व्यक्ति को, वैसे तो व्यक्तिवाद ज़्यादा चलता नहीं, लेकिन फिर भी किसी व्यक्ति को टाइम भी अगर अपना नेता मान लें तो उस विचारधारा की वजह से उसको नेता मानते हैं। वो नेता ये ना सोच बैठे कि मेरी मेरी वजह से मुझे मेरे मुझे नेता स्वीकार किया जा रहा है। और यही कारण है कि आज तक भारतीय जनता पार्टी टूटी नहीं है। टूटी मतलब नेता छोड़ करके गए हैं, दूसरी पार्टी में चले गए, इधर चले गए, भाजपा का कोई नुकसान नहीं हुआ। कांग्रेस जैसे इतनी बार टूट चुकी है, बहुत सारे दलों में टूट फूट हो जाती है। भारतीय जनता पार्टी में कोई भी धड़ा अलग होने के बाद भी भारतीय जनता पार्टी को कोई नुकसान नहीं होता और लगभग हर राज्य में हुआ। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में मदन लाल खुराना नाम के बहुत बड़े नेता हुआ करते थे, लेकिन वो हाशिए पे चले गए क्योंकि उन्होंने भी भारतीय जनता पार्टी से बगावत करने की कोशिश की। क्यों? क्योंकि वो विचारधारा और वो संगठन।
और जो जैसे मैंने बताया संघ परिवार और जो फाइनेंस करने वाले लोग हैं या जो डोनर हैं, वो सब उस विचार से जुड़े हुए हैं, वो विचारधारा बड़ी स्ट्रांग है। भले ही भारतीय जनता पार्टी के संविधान की अगर बात करें तो उसमें भी गांधीयन थॉट के बारे में बताया गया। ऐसा नहीं है कि वो गांधी जी को नकार रहे हैं, लेकिन हम सब जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा हिंदुत्व की विचारधारा है। वो एक पर्टिकुलर धड़े, पर्टिकुलर सोच और संघ परिवार को ऐसा लगता है कि उनका जो सपनों का भारत होगा उसको भारतीय जनता पार्टी पूरा कर सकती है। ये ये एक बड़ी स्ट्रेंथ इन दोनों का कॉम्बिनेशन बन रहा है। तो यानी ये विचारधारा, फंड देने वाले लोग, भारतीय जनता पार्टी के अपने संगठन और संगठन के नियम और इस तरह के विचारधारा से कनेक्टेड लोग, लीडर्स जो भारतीय जनता पार्टी को मजबूती के साथ खड़ा करते हैं। और आखिरी चीज़ जो भारतीय जनता पार्टी की सबसे या किसी पॉलिटिकल पार्टी की स्ट्रेंथ होती है, उनके कार्यकर्ता। बहुत बड़ा नेटवर्क बनाया, लगभग देश के हर बूथ पर, हर बूथ की बात कर रहा हूं, देश में 543 लोकसभा सीटें हैं और हर लोकसभा सीट पर कम से कम 2000 बूथ होते हैं, कई जगह 3000 4000 भी बूथ हैं। हर बूथ पर उनके पास संगठन मौजूद मौजूद है, छोटा या बड़ा, भले ही दो लोग हों, लेकिन हर बूथ पर मौजूद है। ये भारतीय जनता पार्टी की स्ट्रेंथ है। हर बूथ पर कार्यकर्ता उनके पास मिल जाएगा आपको, और किसी पार्टी का नहीं मिलेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी मिल जाए। भले उन्हें वोट ना मिलता हो, भले वहां भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार जाती हो, लेकिन उनका कार्यकर्ता है। ये ये बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। पैन इंडिया पेनिट्रेशन। पहले कहा जाता था भारतीय जनता पार्टी सिर्फ नॉर्थ की, नॉर्थ इंडिया की पार्टी है, पहले कहा जाता था खाली व्यापारियों की पार्टी है, फिर कहा गया ब्राह्मणों की पार्टी है। नहीं, लगभग हर तबके, हर जाति, हर धर्म के लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं, कम हो या ज़्यादा, चाहे वो किसी पर्टिकुलर समाज या जाति धर्म के पॉइंट वन परसेंट हो, लेकिन लोग जुड़े हैं और हर बूथ पर उनके पास कार्यकर्ता है। ये ये भारतीय जनता पार्टी की स्ट्रेंथ है। तो जो लोग भारतीय जनता पार्टी में जाना चाहते हैं उन्हें पता रहना चाहिए कि अगर यहाँ जा रहे हैं तो संगठन में फॉल इन लाइन और फॉल आउट। यहाँ पर अगर आप अपनी चलाना चाहते हो इतने बड़े बड़े नेताओं का हर्ष देख लेना, वो होने वाला नहीं है। पार्टी के हिसाब से चलना पड़ेगा, आइडियोलॉजी के हिसाब से चलना पड़ेगा, और पार्टी कहेगी खड़े हो तो खड़े होना पड़ेगा, पार्टी कहेगी बैठो तो बैठना पड़ेगा। वैसे तो लगभग सभी पार्टियों में ऐसा होता है, बट भारतीय जनता पार्टी क्योंकि एक प्रोफेशनल पॉलिटिकल पार्टी की तरह काम करती है तो वहाँ ये ज़्यादा होता है। और अभी वर्तमान में भले ही कोई एक नेता दिख रहा हो, लेकिन नेताओं पर डिपेंड पार्टी नहीं है ये। पॉलिटिकल पार्टी वो है जो एक आइडियोलॉजी पर बेस्ड है, और आइडियोलॉजी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का वो तना होता है, जितना ज़्यादा मजबूत वो तना होगा उतनी ज़्यादा मजबूत संगठन होगा, उसको तोड़ पाना, उसमें फूट डाल पाना लगभग असंभव होगा। भारतीय जनता पार्टी में भी फूट डाल पाना, उसको तोड़ पाना, या उसके कार्यकर्ताओं को या उसके वोटर्स को भी उससे तोड़ पाना इतना आसान किसी के लिए नहीं होने वाला है। और जो लगभग पूरे देश की अगर बात करें तो 27-28 प्रतिशत वोट शेयर भारतीय जनता पार्टी के पास है, वो वोट शेयर रहेगा, उसमें और 2-4-5 परसेंट का इंक्रीमेंट ही हो सकता है, उसको कम करना इतना आसान नहीं होगा, वो कम हो नहीं पाएगा, क्योंकि जिन मुद्दों पर है भारतीय जनता पार्टी उन मुद्दों को वो उन लोगों को वो मुद्दे पसंद आ रहे हैं और पसंद आ रहे हैं तो वो लोग वोट कर रहे हैं। उनके लिए महंगाई कोई मुद्दा नहीं है, भले ही वो गरीब तबका हो, भले ही वोटर परेशान हो रहा हो, लेकिन उनको जो बातें बताई गई हैं, और कुछ लोग ये कहते हैं प्रोपेगेंडा किया जाता है, कुछ लोग कहते हैं सोशल मीडिया टीम है वो प्रोपेगेंडा करती है, कुछ लोग कहते हैं कि अफवाहें उड़ाई जाती हैं, झूठ बोला जाता है। झूठ हो सच हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को नब्स को पकड़ा है उन्होंने देश की, उन्हें समझ में आ रहा है कि लोग क्या सोच रहे हैं, क्या चाहते हैं और कैसे अपने लोगों को संगठित करना होता है, ऑर्गेनाइज करना होता है, अपने लोगों का ध्रुवीकरण करना होता है और दूसरे वालों में कैसे तोड़फोड़ करनी होती है, ये उनके रणनीतिकारों को बहुत अच्छी तरह मालूम है। तो मुझे लगता है कि ये वीडियो आपके काम आएगी। फिर भी कोई सवाल है, कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहें तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं जवाब दूंगा। अगर किसी और विषय पर वीडियो चाहें तो वही बनाऊंगा। और जैसे मैंने कहा कि दो और पॉलीटिकल पार्टी, कांग्रेस और बीएसपी, इन दोनों की स्ट्रेंथ के बारे में मैं ज़रूर बात करूंगा समय आने पर। आज के लिए इतना ही। आ, आप आगे कोई सवाल हो, कोई डाउट हो तो आप डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाएंगे तो मेरा फ़ोन नंबर मिल जाएगा, डायरेक्ट बात करिए, दो चार पाँच मिनट बात करनी है, डायरेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।